नमस्कार दोस्तों, apnatrader में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपको होल्डिंग शेयर ख़रीदने हैं Zerodha पे, या होल्डिंग शेयर आपके पास होल्ड कर रहे हैं आप शेयर, वो बेचने हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, आज इस पे बात करेंगे। तो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे बहुत सारे वीडियो मैं बनाता हूँ। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि होल्डिंग शेयर होता क्या है। यहाँ अगर आप अपने पोर्टफोलियो में देखेंगे तो एक ये पोजीशन दिखता है जहाँ पे आपके जो आपने इंट्रा डे जो ट्रेडिंग किया है वो दिखता है, और एक यहाँ पे होल्डिंग का सेक्शन है, ये देखिए यहाँ पे। तो ये इसके अंदर जो शेयर है वो होल्डिंग शेयर है। होल्डिंग शेयर का मतलब है कि ये शेयर जो है आपके डिपॉजिटरी अकाउंट में जमा है, यानी ये आपने लॉन्ग टर्म के लिए खरीद के रखे हैं। लॉन्ग टर्म यहाँ पे यानी एक दिन से ज़्यादा के लिए। अगर आप कोई शेयर आज ही खरीद के आज ही बेचते हैं तो वो आपके यहाँ पोजिशनल में दिखते हैं। जैसे ये देखिए, मैंने आईसीआईसीआई आज ही खरीद के, अब इससे पहले एक्चुअली एक वीडियो बनाया था, उसके लिए एक शेयर खरीद के मैंने एक शेयर बेचा, तो ये यहाँ पे दिखता है। और ये बैंक निफ्टी के जो है ऑप्शन ट्रेड्स हैं, जो दो ट्रेड मैंने आज लिए और सेल किए। तो ये आज का एम टू एम जिसे बोलते हैं, मार्क टू मार्केट, तो ये डे का होता है और ये होल्डिंग का होता है। देखिए, तो ये एस बी I N का एक शेयर सिर्फ मेरे अकाउंट में पड़ा है और इसमें मुझे बारह रुपये का प्रॉफिट है, जो कि प्लस सात परसेंट है। ओवरऑल इतना पैसा मैंने इन्वेस्ट किया था, अभी उसका वैल्यू ये है। तो इसे बोलते हैं होल्डिंग शेयर। तो अगर इस तरह का होल्डिंग शेयर आपको खरीदना है तो कैसे खरीदते हैं? सबसे पहले तो आप शेयर को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करेंगे, ये आपकी वॉच लिस्ट होती है। देखिए ये सारे शेयर मैंने ऐड किए हुए हैं। तो वॉच लिस्ट में कैसे ऐड करते हैं, आप ऊपर आ, आपको वीडियो आएगा, आप उस पर भी क्लिक कर सकते हैं, या सिंपली जो भी शेयर आपको बाय करना है आप यहाँ पे उसको सर्च करेंगे, जैसे आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है। तो आप ऐसा जो प्लस साइन होता है आ, आप उस पर क्लिक करेंगे, लेकिन मैंने ऑलरेडी ऐड किया हुआ है तो मेरा ऑलरेडी चेक साइन आ रहा है। तो इस तरह से आपको वो आपके यहाँ पे आ जाएगा। एक्चुअली सबसे नीचे लिस्ट होगा, तो आप उसको स्क्रॉल करके देख सकते हैं। और फिर जैसे आपको इसे बाय करना है, बाय करना है तो आपको बाय पे क्लिक करना है। ये इंट्राडे के लिए होता है MIS इंट्राडे, तो ये आपको नहीं यूज़ करना है। MIS का मतलब होता है मार्जिन इंट्राडे स्क्वायर ऑफ। तो इसमें अगर आप बाय करेंगे तो आज का आज अपने आप बिक जाएगा तीन बीस पे, और सेल करेंगे तो अपने आप बाय हो जाएगा तीन बीस पे। तो आपको वो नहीं यूज़ करना, आपको होल्डिंग वाला शेयर लेना है तो आपको CNC यूज़ करना है। CNC का फुल फॉर्म होता है cash and carry, यानी आप जो शेयर आप खरीदेंगे उसका पूरा पैसा दे रहे हैं और आप उसको अपने साथ घर कैरी कर सकते हैं, यानी आप अपने साथ घर ले जा सकते हैं। तो घर ले जाने का मतलब है कि आप उसको अपने डीपी अकाउंट में रखेंगे। तो ये हमने CNC सेलेक्ट किया है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन हैं, इनमें से आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। दोनों में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको बताता हूँ। मार्केट ऑर्डर जब आप सेलेक्ट करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे आप ऑर्डर का प्राइस नहीं बताते हैं, यहाँ पे आपको ऊपर लाइव प्राइस चलता रहता है, लेकिन आप अपना प्राइस नहीं बताते हैं। यानी ये ऊपर जो प्राइस चल रहा है उसके आसपास जो लोग जो लोग खरीदना चाहते हैं वो बिड लगाते हैं, जो बेचना चाहते हैं वो अपना ऑफ़र देते हैं। तो आप वो देखना चाहें तो आप यहाँ पे क्लिक करके अगर इसे आप ऊपर खींचेंगे तो यहाँ पे आपको जो है मार्केट डेप्थ दिखाई देगा, बिड दिखाई देगा और ये ऑफ़र दिखाई देगा। तो बिड वो है जो लोग खरीदना चाहते हैं वो अपनी तरफ से कितना पैसा देने को तैयार हैं, और ऑफ़र वो है जो लोग बेचना चाहते हैं वो कितने बेचना चाहते हैं। तो यदि आप एक शेयर बाय करना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ सबसे ऊपर जो प्राइस होगा उस प्राइस में आपको मिलेगा। तो अभी फिर वहीं जाते हैं वापस आईसीआईसीआई बाय। तो अगर हम मार्केट में करेंगे तो मैंने बताया यहाँ आप अपना प्राइस नहीं दे सकते हैं, इसके आसपास प्राइस आपको मिलेगा। लेकिन आप बोलते हैं कि नहीं मुझे मार्केट प्राइस ज़रूरी नहीं, मुझे अपना प्राइस देना है। जैसे अभी प्राइस तीन सौ चौंसठ पॉइंट सत्तर चल रहा है, लेकिन मैं बोलूँगा नहीं, मुझे जब प्राइस तीन सौ तिरसठ आए तब मुझे एक शेयर आप दीजिए। आपको एक चाहिए, दस चाहिए, सौ चाहिए, जो भी आप लेना चाहें। तो इस तरह से CNC मतलब आप कैरी करना चाहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, देखिए ये मत भूलना। और ये सिर्फ प्राइस है, इसमें थोड़ा बहुत प्राइस का फ़र्क पड़ सकता है। तो जैसे लिमिट में मैं अभी बोलूँ कि 360 जब प्राइस आए तो मुझे ये शेयर बाय कर दीजिए, बस इतना सा है। यहाँ से यहाँ आप क्लिक करेंगे तो आपका बाय ऑर्डर चला जाएगा। ठीक है, अभी देखिए हमने Limit Order लगाया है तो हमारा ऑर्डर पेंडिंग में है। पेंडिंग का मतलब है कि देखिए अभी मार्केट में ऑर्डर एलटीपी मतलब लास्ट ट्रेडेड प्राइस, तो अभी मार्केट में ऑर्डर जो है तीन सौ चौंसठ रुपये साठ पैसे पैंसठ पैसे पे चल रहा है। लेकिन अगर ये गिर के 360 पे जब आएगा, आज आज के अंदर अगर ये 360 पे आएगा तो हमको हमारा एक शेयर आईसीआईसीआई का मिल जाएगा, जिसे हम घर ले जा सकते हैं। यानी हम अपने डीपी में रख सकते हैं एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, दस दिन के लिए, एक महीने के लिए, एक साल के लिए, दस साल के लिए, जब तक चाहें वो आपके डीपी में रहेगा, कोई आपको उसको सेल करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो ये बाय का हो गया। अब हम सेल साइड देखते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास ऐसे कोई holding share है, देखिए ये एक holding share है, जैसे मैंने आपको बताया यहाँ आपकी होल्डिंग में दिखता है। तो इसे अगर आपको सेल करना है, ये बाय किया हुआ है, सेल करना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे और इसको बोलेंगे एग्जिट। तो देखिए उसी तरह का इंटरफेस है, लेकिन सिर्फ जो रंग है वो लाल है। बाय के टाइम पे सारे रंग नीले थे, इसमें लाल रंग है। तो वही हमको CNC यानी होल्डिंग से सेल कर रहे हैं। और मार्केट और लिमिट का जैसे मैंने आपको बताया वो सेम चीज़ है कि अगर आप मार्केट पे अभी सेल करेंगे तो इमीडिएटली जो भी मार्केट में प्राइस होगा वो आपको मिल जाएगा। यानी अभी जैसे प्राइस एक सौ सत्तानवे पॉइंट या एक सौ अट्ठानवे कुछ है तो वो आपको मिल जाएगा। लेकिन आप चाहें कि नहीं उतने पे नहीं, मेरे को जब प्राइस एक सौ निन्यानवे आए या प्राइस 200 आए, मान लीजिए जब प्राइस 200 आए तब ये शेयर सेल होना चाहिए, और ये करके मैं अपना ऑर्डर यहाँ पे लगा देता हूँ। ये देखिए, तो ये ऑर्डर आपको यहाँ पे सेल ऑर्डर दिख गया। देखिए लास्ट ट्रेडेड प्राइस आपको दिख रहा है, यानी मार्केट में अभी क्या प्राइस चल रहा है, मेरा प्राइस क्या लगा हुआ है। जैसे ही 200 पहुंचेगा ये ऑर्डर सेल हो जाएगा। ठीक है, ये बाय ऑर्डर है। तो इस तरह से आप बाय और सेल ऑर्डर लगा सकते हैं। मैंने बाय और सेल ऑर्डर लिमिट में लगा के आपको दिखाया है, आप चाहें तो उसे मार्केट में लगाएंगे तो आपको इमीडिएटली मिल जाएगा। इन ऑर्डर को आप एडिट भी कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करके मॉडिफाई, प्राइस चेंज करना चाहें मान लीजिए कुछ, तो आप इस तरह से प्राइस चेंज करके लगा सकते हैं। और मान लीजिए इसे भी आप मॉडिफाई करते हैं कि नहीं 200 नहीं, अगर प्राइस 202 हो तब मुझे मिले, तो आप उस तरह से सबको मॉडिफाई कर सकते हैं। जब तक एग्जीक्यूट नहीं हुआ है आप किसी ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हैं, जो एग्जीक्यूट नहीं हुआ है इस तरह से आप कैंसिल कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा कि आप किस तरह से होल्डिंग शेयर, यानी जो शेयर आप होल्ड करना चाहते हैं अपने डीपी अकाउंट में, आप उनको किस तरह से बाय कर सकते हैं और किस तरह से सेल कर सकते हैं। तो गाइज़, ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो या कोई हेल्प मिली हो इस वीडियो से, तो प्लीज़ एक थम्स अप जरूर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए, take care guys, bye bye.